बहुत सारे लोग जो हैं जाते हैं पार्लर पे Skin Poilishing के लिए और कुछ लोग जाते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट के पास। अब जब ये Skin Poilishing करवाई जाती है तो ये जब आप करवा के आते हैं, आपको भी पता है आप कितने खुश होते हैं, क्या रिजल्ट आए हैं, क्या मज़ा आ गया, मतलब स्किन तो बिल्कुल अलग सी दिख रही है। और थोड़े दिनों बाद क्या होता है, आपकी जो भी ट्रीटमेंट है, चाहे वो स्किन से रिलेटेड हो, चाहे आपकी keratin treatment हो, रिबॉन्डिंग हो, स्ट्रेटनिंग हो, इनके ग्राफ ऐसे ऊपर जाते हैं और पटाख से नीचे आ जाते हैं। लेकिन हम तो करते हैं घर पे हर चीज़ को बिल्कुल नेचुरल तरीकों के साथ, तो ये जो ग्राफ है धीरे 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 ऊपर की तरफ जाता है और ये ऊपर ही जाता है, नीचे नहीं आता। तो जिनको तो करना है अपने ग्राफ को ऊपर, आज की रेमेडी है उनके लिए। बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे आपको अगर आप इस Skin Poilishing को करते हैं। टू स्टेप्स की ये Skin Poilishing है और गजब का निखार, मतलब आपकी स्किन जो है वो बोलेगी क्या बात है, आपने भी हमें खुल के सांस लेने दी। तो कीजिए मेरे साथ Skin Poilishing. तो जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं, मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, मैं मोनिका अपने चैनल Monica's fruitful care में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो हेयर केयर से रिलेटेड, स्किन केयर से रिलेटेड बहुत अच्छी अच्छी रेमेडीज़ आप लोगों के साथ मैं शेयर कर चुकी हूँ। मेरा पूरा परिवार इससे बहुत बहुत खुश है। तो अगर आप इस खुशी को पाना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे ही रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसको प्रेस कर दीजिए। साथ में बेल आइकन है जो टिंग टिंग करती है, उसको भी प्रेस कर दीजिए। बस आप भी इन रेमेडीज़ का भरपूर फ़ायदा ले सकते हैं। तो आज की जो रेमेडी है बहुत ही अमेजिंग है, क्योंकि हम पहले करेंगे क्लीनिंग। क्लीनिंग जो है आपकी, जो आज इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने वाले हैं उसमें है besan, दूध और साथ में हम डालेंगे इसके अंदर मलाई और नींबू। अब ये सब ऐसा पावर पैक है, ऐसा क्लेंजर है कि जितनी भी डीप लेयर में भी आपकी मैल होगी या जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होगी वो ये सारी के सारे इसको बाहर निकाल देगी। आपके वैक्स के बाद जितने भी निशान वगैरह आते हैं ये उससे भी हट जाएंगे। छोटे छोटे स्ट्रॉबेरीज़ के निशान होते हैं स्किन के ऊपर, धीरे धीरे ये भी चले जाएंगे। तो फर्स्ट स्टेप के लिए एक स्पून लिया मैंने besan. देखिए मैं जो इंग्रेडिएंट्स ले रही हूँ, मैं सिर्फ आपको डेमो के लिए इसको उसी रेशो में ले रही हूँ, उसी क्वांटिटी में ले रही हूँ। तो आप जब अपने पूरी बॉडी के लिए लेते हैं तो क्वांटिटी को बढ़ा दीजिए। तो एक स्पून लिया besan और इसके अंदर मैंने डाला है कच्चा दूध। आपके पास कच्चा दूध नहीं है, रॉ मिल्क नहीं है, तो आप बॉइल्ड ठंडा दूध डाल दीजिए इसके अंदर।
और साथ में इसके अंदर हाफ स्पून के करीब मैंने मलाई डाली है और हाफ से कम स्पून जो है उसमें मैंने लेमन जूस मतलब नींबू का रस डाला है। स्मूथ सा इससे पेस्ट बनाइए और इसको अपनी पूरी बॉडी पे अच्छे से लगाइए। इसको आप पहले हल्का सा मसाज कीजिए, दो चार मिनट लगा रहने दीजिए और फिर पानी की हेल्प से आप अच्छे से हथेली से इसको मसाज देते जाइए। मसाज आपको सर्कुलर मोशन में या फिर इस तरह से, जैसे आप बाजू पे करते हैं तो इस तरह से आपको मसाज देना है, इस तरह से, ताकि जितनी भी गंदगी है वो इससे निकलनी स्टार्ट हो जाए। तो ये दूध स्किन को लाइटन करेगा। बेसन से अच्छा कोई भी एक्सफोलिएटर नहीं है, बिल्कुल सबसे बेस्ट है ये, सबसे अच्छे से स्किन को एक्सफोलिएट करता है। दूध, बेसन, नींबू स्किन लाइटन करता है और आप जो मलाई डालते हैं तो इससे स्किन जो है आपकी बिल्कुल स्मूथ बनती है। ये सारा ऐसा कॉम्बिनेशन है कि स्किन को बहुत अच्छे से लाइट करेगा। आप अकेले इसको भी लगाते जाएंगे, डे बाय डे आपकी स्किन जो है बहुत निखरने वाली है। सेकंड स्टेप के लिए जब आप इस स्टेप को कर लेते हैं और इसको हटा दीजिए और इसके बाद हम सेकंड स्टेप करेंगे। सेकंड स्टेप के लिए यहाँ पे मैंने इंस्टेंट ओट्स लिए हैं। इसको पाउडर करना है मुझे, तो मैं जितने भी ड्राई ingredients हैं एक ही बार में मिक्सर ग्राइंडर में डाल रही हूँ। आप भी ऐसे कीजिएगा, उससे क्या होगा, सारे अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो मैंने दो स्पून जो है यहाँ पे ओट्स लिए हैं। ये जो आपको जो क्वांटिटी बता रही हूँ ये पूरी बॉडी के लिए है। तो दो स्पून ओट्स लिए हैं, दो स्पून मैंने यहाँ पे चावल का आटा लिया है और साथ में मैंने एक स्पून जो है खांड ली है। खांड मीन्स जो वाइट शुगर आती है पाउडर जो हम मिठाइयाँ वगैरह में डालते हैं। साथ मैंने लिए हैं दो से तीन जो हैं देसी कपूर। देसी कपूर बहुत ही बढ़िया है आपकी स्किन के लिए। स्किन पे से सारी इम्प्योरिटीज़ जितनी भी आपके इन्फेक्शंस होंगे वो भी इससे ख़त्म होते हैं। और वैसे भी ये इतना पॉजिटिव वाइब्स देता है, इतनी पॉजिटिविटी आपकी बॉडी के अंदर डाल देता है और इसकी जो स्मेल होती है माइंड को बहुत रिलैक्स करती है। तो ये माइंड के लिए, बॉडी के लिए, दोनों के लिए बहुत अच्छा है। साथ में आप इसका एक स्मूथ सा, इन सब जितने भी ड्राई ingredients हैं इनका स्मूथ सा एक पेस्ट बना लीजिए। देखिए कितना अच्छा कॉम्बिनेशन है ये। अब जब आप इन सब चीज़ों को लगाते हैं, चावल का आटा स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है और ओट्स जो हैं, ओट्स इतने बढ़िया हैं कि वो स्किन के ऊपर जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होती है एकदम से जैसे वैक्स खींचती है ना, तो धीरे धीरे खींचते हैं, वैक्स की तरह झटका दे के नहीं खींचते हैं, लेकिन वो स्ट्रिप का ही काम करते हैं। अब ये लगा लीजिए, धीरे धीरे इसको जितने भी आपके दाग धब्बे जैसे वैक्स के बाद कईयों के निशान हो जाते हैं, तो ये धीरे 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 सब चीज़ों को साफ़ करता जाएगा, क्योंकि ये बहुत अच्छे से स्किन के साथ चिपट सा जाता है। और ये आप अपने फेस पे भी लगा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आप मसाज नहीं करेंगे इस पैक से। इसको लगाइए और इस सूखने के बाद दस पंद्रह मिनट लगाने के बाद आप इसको धो लीजिए। और फिर अगर आपको जैसे गीला हो जाता है तब आप हल्के से फिंगर टिप्स की हेल्प से, इससे नहीं करना आपको, सिर्फ फिंगर टिप्स की हेल्प से इसको मसाज करते हुए आप इसको वॉश कर लीजिए। ज़्यादा आप इससे मसाज नहीं करेंगे तो ये क्योंकि स्किन पे इतने अच्छे से चिपकता है कि आपके स्किन के ऊपर की जितनी गंदगी होती है, जितनी भी dead skin cells होते हैं, वो सारे के सारे ये साफ़ कर देता है। ये जो पाउडर हमने किया है इसको आप लीजिए कटोरी में और इसके अंदर डालेंगे हम रोज़ वाटर। रोज़ वाटर में ही हम इस पेस्ट को बनाएंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन जो है विटामिन ई के कैप्सूल्स डाल रहे हैं। इससे क्या होगा कि आपकी स्किन जो है, जो विटामिन ई है वो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेगा, आपके स्किन अलग से चमकेगी और बहुत ही गज़ब का निखार आने वाला है। आप इसको कीजिए। आप इसका पेस्ट बना लिया और इसको भी जैसे हमने besan का लगाया था उसी हिसाब से आप लगा लीजिए। इसको लगा रहने दीजिए और फिर इससे हल्का मसाज करते हुए पानी लेते हुए, जैसे आपको लगे थोड़ा सा ड्राई हो गया है ये, तो पानी लीजिए और इससे मसाज करते हुए अच्छे से इसको हटा दीजिए। एक बार अपनी जब आप कर लेंगे ना तो ज़रूर एक बार याद कीजिएगा कि किस चैनल पे किसने ये चीज़ बताई थी। आप इसको बार-बार करना चाहेंगे और चैनल को तो बार-बार आप देखना चाहेंगे, तो इसीलिए कह रही हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने में आप लोग बहुत कंजूसी करते हैं, तो जब आप लाइक करते हैं ना तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है, हमें भी लगता है कि हमारे जो एफर्ट्स हैं, जो हमने आप लोगों के लिए रेमेडी लेके आए हैं, उसके जो है हमें भी आप लोगों से ये जो आपका लाइक होता है वो रिवॉर्ड की तरह हमारे पास आता है। तो चलिए आपने इसको कर लिया, ये आप कीजिए, festival में कीजिए, इवन कि आप इसको हमेशा कर सकते हैं, विंटर्स में, समर्स में हमेशा कर सकते हैं। तो इसको कीजिए और अपने चेहरे को, अपनी पूरी स्किन को, पूरी बॉडी की स्किन को अच्छे से पॉलिश कीजिए। देखिएगा आप कभी भी पार्लर जाने का नाम नहीं लेंगे जब आप ऐसी चीज़ों को करते हैं। तो कीजिए और चमकते रहिए, खुश रहिए, पूरी तरह से हंसते बसते रहिए, अच्छे से अपने त्योहारों को एंजॉय कीजिए और रेमेडीज़ को करते रहिए। चलिए मिलते हैं नई रेमेडीज़ के साथ जल्दी ही। Till then take care and good bye.